कराची फ्राई कीमा कराची का एक बहुत ही मशूर स्ट्रीट फूड है मैंने पहले आपको लखनवी कीमा भी बताया था लेकिन उसमें मसाले हमने खुद घर में बनाए थे तो बहुत साय लोगों ने हमें कहा कि वह मसाला इस तरह से बनाना थोड़ा मुश्किल है तो कोई इंस्टेंट तरीका बता दे तो आज मैं आपको एक रडिमेड मसाले से य केस्टी कीमा बता रही हूं इसके लिए 1.5 kg कीमा लिया है इस पर मैंने दो टेबल स्पून पुपीता कच्छा पुपीते का पेस लगा कर रख दिया है यह तिका मसाला है एक पैकेट इसका लिया है मखन लिया है यह 150 ग्रैम्स है प्याज है और में ब्राउन करके निकाल ल लगा कीमा डाल दूंगी दही डाल देंगे इसमें एक कप अ कि यह चने का पाउडर है यह डाल देंगे चार टेबल स्पून यह तिका मसाला है एक पूरा पैकेट यह डाल देंगे अध्रक लसन का पेस्ट है दो टेबल स्पून यह डाल दिया है और यह मखन है सौ ग्राम और इजिनली यह मखन में बनता है इसलिए हम भी से मखन में ही बनाएंगे यह सब कुछ डाल कर मिक्स कर दें और फिर इसे हम आदे गंटे के लिए मेरिनेट होने के लिए सब कुछ रख देंगे आदा गंटा गुजर गया है इसे मेरिनेट किये हुए और आप देख सकते हैं यह मशाला है इतना अच्छे से यह हो गया विसमें एक कब पानी डाल रही हूं मैं मिक्स करेंगे और इसे हम पकाना शुरू होंगे अच्छी तरह मिक्स कर दें और फिर इसे हमें कवर करके इतनी देर पकाना है कि कीमा अच्छे से गल जाए और घी बी उपर आजाए जो हमने मखन डाला है इसका अच्छा सा फ्लेवर बन जाए ताइम बाइ टाइम इसे हिलाते रहें यह देखे माशा अला पक रहा है यह अच्छे से साथ ही साइड पर एक कोईला देहकाने के लिए हम रख देंगे क्योंकि हमें एंड में इसे स्मोक भी देना है चने डाले हैं इसलिए इसके नीचे लगने का डर रहेगा इसलिए वकफे वकफे से इसे आप प्लीज हिलाते रहिएगा कि यह देखें यह माशाला अपनी तयारी पर है यह काफिर ज्यादा सालन चीटे ओड़ाता है तो प्लीज इसे कोशिश करें कि धक करी पकाएं मैंने इसका नमख मिच टेस्ट किया है तो मुझे कम लगा है एक पैकिट और यह एक टेबल स्पून मसाले का मैंने और डाल दि देगा लेकिन बाराल यह एक स्पाइसी डिश है तो इसमें मसाला थोड़ा तेज होगा तो ही अच्छा लगेगा मसाला मिक्स करेंगे और आप हम इसे दूआ लगा देंगे कि चूला नीचे जलता ही रहने दे बिल्कुल हलकी आच पर कि यह कोईला सुलगा लिया है इसके ओपर मैं ऑईल डालूंगी इस तरह यह देखिए और इसको कवर कर देंगे ड़कना देखकर आपको अंदाजा हो रहा होगा कि यह किस कदर ज़्यादा चीटे उड़ा रहा था बाहराल कोईला मैंने बहार निकाल लिया था अब दस मिनट इसको और पकाया है और यह देखिए माशाला से यह हमारा खुब्सूरत सा कीमा तैयार हो गया है यह हमारा मज़ेदार सा कराची कबाबी कीमा जो है वो सर्व कर दिया है इसे प्यास के लच्छे हरी मिर्चे और हरे धने से गानिश करके नान रोटी या चावल के साथ आप सर्व कर सकते हैं यह एक इंतहाई मज़े की डिश है करणली से जरूर बनाईएगा और हमें फीड झाल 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 झाल